जैसे जैसे हमारी उम्र बढ़ती जाती है तब एक समय आता है जब हमारी आखों की रोशनी कमजोर हो जाती है और सुई में धागा डालना वो भी बिना चश्मे के बहुत मुश्किल हो जाता है तो आज मैं आपको एक ट्रिक बताऊंगी जिससे कि आप असानी से सुई में धागा डाल सकेंगी अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो प्लीज उसे लाइक और शेर करना ना भूले और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को प्रेस कर ले तो सबसे पहले हमें क्या करना होगा धागे को कुछ इस तरह से हतेली के उपर बिचाना होगा और बिचाने के बाद जो सुई का फ्लैट वला हिस्सा है उसे धागे के उपर रखते हुए छे से साथ बार दाएं से बाएं कुछ इस तरह से गिसना होगा और जैसे ही हम इस तरह से गिसेंगे तो आप देखेंगे धागे का एक छोटा सा लूप सुई के होल के अंदर बन गया है बस आपको इससे सावधानी के साथ पकड़ लेना है और खीच लेना है लीजिए आपका सुई में धागा डल गया और वो भी कितनी असानी के साथ है ना कितना असान सुई में धागा डालना चलिए मैं आपको इसे एक बार फिर से करके दिखा देती हूँ वो भी जूम करके तो सबसे पहले हमें क्या करना होगा धागे को अपनी हतेली पर उंगलियों में फसाते हुए कुछी इस तरह से बिछा लेना है और सुई का फ्लैट वाला हिस्सा धागे के उपर रखते हुए दाएं से बाएं घिसना है जब तक कि धागे का एक राउंट सा लूप सुई के होल के अंदर ना बन जाए बस इस लूप को पकड़ लीजिए सावधानी के साथ और लीजिए डल गया आपका धागा आप जब इसका बार-बार अभ्यास करेंगे तो आप भी इसे असानी से करसे